आप जिससे प्यार करते हो, वो आपको धोका देकर भाग गया अगर वो बहुत सालों बाद आपके सामने आया, तो आप क्या करोगे? Hello friends, आज के हमारी मूवी Invitation 2020 की इसी स्टोरी लाइन पर बेस्ट एक Korean मूवी है इस मूवी के बारे में जादा पता ना एक spoiler हो जाएगा तो directly वीडियो को शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारे main character को जिसका नाम हम Walter रखेंगे, उसे एक call आता है इस call से में पता चलता है कि उसके घर पर कोई तीन दिनों में आने वाला है इस call की वज़े से वो बहुत ही disturbed था आज रात उसे सही से नीन भी ने आई जिसका call आया था उसे Walter को छोड़े वे 17 साल हो चुके है हर दिन Walter ने गिना है Walter जहाँ पर रहता है, वही पर एक master भी रहते है उसे अब नीन आ नहीं रही थी तो उन master के पास उचला गया उन्हें वो कुछ बनाने के लिए कहता है master कहते है कि बनाने में ज़रा देर लगेगी पर time में वो कर पाएंगे यहाँ पर master को भी पता था कि वो आ रही है, Walter से जो मिलने वाली है उसका नाम हम Skyler रखेंगे तीन दोनों में Skyler आएगी तो सारे घर की साफ सबह Walter करता है उसके साथ जब Skyler थी तो जैसा घर था उसी तरीके से फिर से recreate करना चाता है वो master के पास आया उसने कहा, यहाँ पर एक painting थी मैंने तुम्हें उसे destroy करने के लिए कहा था पर master ने इसे save करकर रखा है original इस painting का जो artist था उसे उसने painting वापस कर दी थी अब Walter उस artist के पास जाता है यहाँ के रास्ते सब कुछ देखकर Walter को फिर से Skyler की याद आती है उससे याद आता है जब वो एक साथ थे तो हमेशा यहाँ आया करते थे artist के पास जिस painting को लेने के लिए जा रहा है वो painting भी उसने Skyler के साथ खुद paint होए देखी थे और Walter artist के पास आया उसे कहता है कि आपके पास वो painting है artist पुछता है तुम्हें क्यों चाहिए क्या वो वापस आ रही है Walter कहता है कि हाँ artist पुछते है कि तुम उससे चाहते क्या हो Walter कहता है मुझे उससे कुछ questions पुछने है artist कहते है कि इससे कुछ भी तुम्हें फाइदा नहीं होगा जो painting तुमने मुझे दी थी वो मैंने जला दी है वो Walter को वान करते कि Skyler बहुत ही dangerous है उससे दूर रहना है सही होगा इनकी meeting खत्म होगे और फिर Walter वहाँ से चला गया इसके बाद next scene में हम एक लड़के को sword fight की competition में देखते हैं उसके साथ उसके mother भी है इस लड़के की mother ही हमारी Skyler है ये city में आ चुके है और एक hotel में है Skyler ready होकर नीचे जाकर drunk होने वाली थी ये उसके बेटे को पसंद ने आया उसके बेटे का नाम हम Flynn रखेंगे Skyler कहती है कि मैं बहुत सालो बाद इस town में वापस आई हू मुझे अच्छा दीखना है थोड़ी दिर में Flynn भी नीचे आ गया Skyler से पुछता है कि हम ये सब afford कैसे कर सकते हमारे पास तो इतने सारे पैसे भी नहीं है Skyler कहती है तुम्हारे grandfather बहुती रीच है Flynn को अपनी grandfather के बारे में कुछ भी पता नहीं था तो पुछता है कि मुझे उनके बारे में और भी कुछ बता Skyler कहती है कि हो बहुती अच्छे business man थे Flynn बोचता है कि अगर उनके पास इतने पैसे थे तो हम यहाँ वाग क्यों भटकते रहते Skyler इस बात को explain नहीं कर सकती उसने कुछ तो बहुती बुरा किया है Nixon में हम देखते है Walter सब उसकी पुरानी चीज़े देख रहा था इन चीज़ों में एक फोटो थी जिसमें वो Skyler और उसका ब्रदर था उसके पास एक टेप भी है जिसे अब तक उसने सुना नहीं है अगली दिन Flynn डारेक्ली Walter के पास आया Walter को Flynn के बारे में कुछ भी पता नहीं था और Flynn कहता है कि मैं आपके ब्रदर का बेटा हूँ यानि कि Walter उसका अंकल है Walter ने Flynn को कहा कि अगर तुम यहाँ अपने फादर को ढून रहे हो तो उनकी डेद तीन साल पहले ही हो चुकी है Flynn को इसके बारे में पता था Walter से कहता है कि मैं जानना चाहता हूँ कि मेरे फादर कैसे थे Walter कहता है कि मेरे ओपोजीट थे वो अपने आपको बहुत ही बोरिंग मानता है तो उसका ब्रदर यह बहुत ही एकसाइटिंग था इसके बारे में हमें और भी पता चलेगा यही पर पास Flynn ने एक बुटन स्वाट देखे वोल्टर ने नोटिस करता है और कहता है मुझे बहुत साल हो चुके इससे ट्राइ की हुए Flynn वोल्टर से एक मैच खेलना चाहता है यह दोनों स्वाट फाइट करते है इस स्वाट फाइट में वोल्टर फ्लिन को हरा देता है यह जो हुआ इस पर फ्लिन बिलिड नहीं करता क्योंकि एक बहुत ही अच्छा स्वाट फाइट का प्लियर है और वोल्टर उससे भी अच्छा इसके बाद वोल्टर उससे पुछता है तुम यहां आये क्यो हो फिलिन कहता है कि मेरी मदर ने तुम बहुत सरे लिडर्स लिके थे क्या तुमने वो पड़े थे ही लिडर्स वॉल्टर ने पड़े नहीं फिलिन कहता है मैं और मेरी मदर हम अलग-अलग कंट्री में घोमती रहे हैं एक जगा पर हम रुके नहीं एक stable life हमने जी नहीं हमारे पास पैसे नहीं थे तो अलग-अलग जगा पर हमें रहना पड़ा और वो चाहता है कि वो एक stable जिन्दगी जी है इसी शेहर में इसी खर में और रहना चाहता है वो उल्टर से कहता है कि अब तुम इस घर से चले जाओ Walter कहता है कि मैं मेरे ही घर से क्यों चला जाओंगा Flynn कहता है कि तुम्हारी वज़े से मेरी और मेरी मदर का यह हाल हुआ है अब तुम्हें चले जाना चाहिए मुझे एक stable life जीनी है इनकी मेटिंग यही खतम हो गे इसके बाद Flynn फिर से होटेल में आया तो Skyler उसे पूछती है तुम कहा गए थे तो कहता है कि मैं यही घुम रहा था वो यहाँ Skyler को बता देता है कि उसे एक stable life चाहिए और वो यहाँ वाँ घुमना नहीं चाहता अगले दिन जब सुबा होए तब आर्टिस ने Walter को पेंटिंग भीज दी थी यह वही पेंटिंग है इसके बारे में आर्टिस ने का कि मैंने जला दी थी इस पेंटिंग के साथ उसने एक लेटर भी लिका है इसमें आर्टिस लिखता है कि जो भी questions के तुम answer चाहते हो I hope तुमें वो answer मिल जाए इसके बाद Walter एक जगा पर crock करी लेने के लिए आया जैसे कि मैं पता है कि जब Skyler उसे छोड़ कर गई थी तो जीस तरीके का घर था उसी टाइप के घर को recreate करना चाता है तो अब Skyler से मिलने की रात आ चुकी है Walter ready हो जाता है उसने notice किया कि जीस तरीके से वो घर चोड़ कर गई थी ये अब ये भी उसी तरीके का है वो घर में जब painting देखती है तो गहती है कि बहुत ही beautiful है यहाँ पर वो इस painting के बारे में भूल चुकी थी वो भुश्टी है क्या कल मेरा बेटा यहाँ आया था वोल्टर कहता है कि हाँ वो फ्लीन की मदर ही है तो उसके बारे में उसे सब कुछ पता होता है अब हमें flashback से सब कुछ इसे पता चलती है कि हुआ क्या था एक दिन वोल्टर का ब्रेदर वोल्टर के पास स्काइलर को लेकर आया हुआ था वोल्टर ने जब स्काइलर को first time देखा था तब ही उसे पता चल गया था यही उसकी wife बनेगी वोल्टर हमसे कहता है कि मेरा ब्रेदर और मैं हम दोनों बहुत ही opposite थे ब्रेदर का नाम हम Frank रखेंगे Frank बहुत ही exciting था उसे music अच्छा लगता था अलग-अलग places पर जाना अच्छा लगता था उसे लगता है कि शायद इसी वज़े से स्काइलर ने मुझे धोका दिया Frank ने वॉल्टर को कहा था इस स्काइलर सिर्फ उसकी एक friend है और इसी वज़े से वॉल्टर ने स्काइलर को approach किया था स्काइलर और उसमें फिर एक अच्छी सी relationship develop होई फाइनली वॉल्टर ने स्काइलर को उसे शादी करने के लिए पूछ लिया उन दिनों स्काइलर हमेशा वॉक करने के लिए evening में जाया करती थी वो कहा जाती थी इसके बारे में वॉल्टर ने कभी उससे पूछा नहीं था एक दिन वॉल्टर जब Frank के पास आया तब वही उसने स्काइलर के innerwear देखे उसे पता चल गया स्काइलर और उसके brother में affair है फिर से हम प्रेजेंट देखते हैं वॉल्टर स्काइलर को टी के लिए पुछता है वो कहता है जिस रात तुम मुझे छोड़ कर गए उस रात जो टी तुमने मुझे पिलाई थी यह वही टी है फ्लेश वैग में हम उसी सीन को देखते है स्काइलर वॉल्टर को टी पिला रही थी वॉल्टर टी को पी लेता उससे पहले ही स्काइलर ने उसे रोक लिया इसके बाद वहां से चली कही थी अब प्रेजेंट में वॉल्टर कहता है कि उस टी को मैंने लेक में डाल दिया था अगले दिन उस लेख के सब फिशिश मर गए यानि कि सकाइलर वॉल्टर को पॉईजन कर रही थी अब जो टी वॉल्टर ने सकाइलर को ओफर की है सकाइलर भी वो पी लेती है वॉल्टर अब सकाइलर से बुछता है हमारे शादी के एक दिन पहले क्या तुम मुझे सच-बुश में मारना चाहती थी सकाइलर के साइलर से उसे पता चल जाता है कि सच था अगला क्वेशन वो पुछता है क्या तुम्हारा मेरे ब्रदर के साथ अफेर था सकाइलर हमेशा बहुत सारी बाती करती है पर अब वो साइलर है तो Walter कहता है तुमारी खामोशी से मुझे पता चल गया Walter हमसे कहता है यह Frank बहुत ही cool था तो उसके पास पैसों का management नहीं था हमारे father हमारे लिए बहुत सारे पैसे छोड़ कर गई थे मैंने मेरे पैसों को conserve करकर रखा पर Frank अजिब सी investment करता रहा फाइनली फ्रैंक के पास रहने के लिए भी जगा नहीं थी उसी वचे से वो Walter के पास आया हुआ था वो Skyler से कहता है यह मेरे ब्रदर के साथ तुमारा affair हुआ अगर तुम दोनों के पास पैसे होते है तुम जल्दी से भाग जाते है पैसों के लिए यह तुमने मुझे मारने की कोशिश की थी एक्च्वल में Skyler ने Walter का एक stamp लिया इस stamp से उसने एक बड़ा loan ली लिया था Walter कुछ करे ना इसलिए उसे वो मारना चाहती थी पैसे लेकर वो और Frank भाग जाने वाली थे यह उसका plan success हो भी जाता पर Frank ने उसके साथ आने के लिए मना कर दिया अब present में Walter Skyler से बुच्छता है तुम मुझे मारने वाली थी कि मेरे ब्रेदर को यह पता था Skyler इस पर कुछ भी बोल नी रही Walter के पास एक tape है जो उसके ब्रेदर ने मरने से पहले Walter को दी थे इस tape में Frank ने सब कुछ confess किया था Walter ये tape लेता है वो इससे डिस्ट्राइक कर डालता है वो Skyler से गहता है अगर तुम अब छोट भी बोलोगी तभी भी मुझे पता नहीं चलेगा वो अपने ब्रेदर से प्यार करता था तो उसके बारे में कुछ गलत सोचना नहीं चाता उसे अंदर ही अंदर पता है कि उसका ब्रेदर भी इसमें involved था व्योंकि जब Skyler चली के तभी एक दिन फ्रैग ने खुद खुशी कर ली थे अभी अभी Walter ने Skyler को जो टी दी उसमें कोई भी poison नहीं था वो अभी भी Skyler से प्यार करता है उसे हट नहीं करना चाता जिस दिन Skyler उसे छोड़ कर गई थे उसी दिन Master ने उनके लिए डांस भी किया था आज रहा भी Master Face से उनके लिए डांस करते हैं अभी इनकी मीटिंग खतम होगे जो भी चीज़े Walter को Skyler को पूछ नहीं थी यह उसने पूछ डाली है अपने मन में जो भी था यह सब कहे डाला है जाते जाते Skyler उसे कहती है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मैंने जो भी किया उस सब कुछ बहुत गलत था अब नेक्स डे Skyler इस सिटी से जा रही है पर Flynn अपना माइंड चेंज कर लेता है वो इसी सिटी में स्टेवल लाइफ जीना चाता था पर अपनी मदर को छोड़ नहीं सकता यह गाड़ी में थे तो Skyler उसे कहती है कि मुझे लगता है कि तुम्हारे फादर अभी भी जिन्दा है इसका मतलब है Skyler को लगता है कि Flynn के फादर Walter है हमने मुवी में देखा था कि Walter ने Flynn को स्वार्ट फाइट में हरा दिया Flynn एक अच्छा प्लेयर है तो उसे पता चल गया कि Walter ही उसके फादर है वो भी कहता है कि मुझे भी ऐसा ही लगता है अब हमें actual reason पता चलता है कि Skyler Walter और Frank को छोड़ कर क्यों गई थे वो pregnant थे उसे पता नहीं था कि बेबी के फादर कौन है वो Walter को मारने वाली थे तो उसे पता नहीं था इसी वज़े से उसने उसे छोड़ दिया कि Walter Skyler से पयार करता था तो इसी वज़े से उसने पैसे लेकर Skyler को जाने दिया राद में Walter को होटेल से कौल आया होटेल का मैनेजर कहता है कि आपकी वाइफ और बेटी का बील आपको पे करना है Skyler जिस होटेल में रुकी थी उस सबका बील Walter को पे करना पड़ेगा पर अभी-अभी Walter को पता चला कि Flynn उसका बेटा है यह पता चलने के बाद उसे अच्छा लगा फाइनली क्लोजर मिला उसके फेस पर एक स्माइल थी यही इस मुवी का एंड हो जाता है पर फिर से मिलेंगे और एक में मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खयाल रखियें